हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS YouTube channel पर स्वागत है। आज हम लोग एट क्लास का मैथ सॉल्व करेंगे जो JEPC Ranchi Jharkhand text book पर बेस्ड है। तो चलिए प्रश्नावली दो दशमलव चार पर चलते हैं। चार नंबर देखिए, चार नंबर का सवाल क्या कहता है, निम्नलिखित संख्याओं में प्रत्येक के लिए वह सबसे छोटी पूर्ण संख्या ज्ञात कीजिए जिससे इस संख्या को भाग देने पर वह एक पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। ज्ञात की गई संख्या का वर्गमूल भी ज्ञात कीजिए। देखिए तीसरा नंबर पर सवाल था कि किस संख्या से हम लोग गुना करें कि पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए, और चौथा नंबर में है किस संख्या से हम लोग भाग करें कि दी गई संख्या पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए। ठीक, और हमें पूर्ण वर्ग संख्या बनाने के साथ साथ इसका वर्गमूल भी निकालना है। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हम लोग इसका अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो क्या है, दो हजार नौ सौ पच्चीस, इसका अभाज्य गुणनखंड करते हैं। चलिए तीन से करते हैं। तीन का पहाड़ा में देखिए दो, तीन से छोटा हो जा रहा है इसलिए दो अंक लेंगे, उनतीस हो जाएगा। तो तीन का पहाड़ा में उनतीस आता नहीं है, लेकिन उससे छोटा सत्ताईस आता है। तीन नवा सत्ताईस, दो बच गया, दो इधर शिफ्ट हो जाएगा दो के साथ, तो क्या हो जाएगा बाईस। ठीक, अब बाईस तो तीन का पहाड़ा में आता नहीं है, इक्कीस आता है, तो तीन सत्ते इक्कीस। ठीक, अब फिर एक यहाँ बच गया, एक इधर शिफ्ट हो जाएगा तो कितना हो जाएगा पंद्रह, तीन पच्चे पंद्रह। ठीक, अब चलिए अगला फिर तीन से करते हैं, तीन तिया नौ, उसके बाद क्या हो जाएगा यहाँ पर सात है, तीन दुना छः, एक बच गया, एक इधर शिफ्ट हो गया तो कितना हो जाएगा पंद्रह, तीन पच्चे पंद्रह। ठीक, उसके बाद क्या करेंगे, अब चलिए अगला पांच से लेते हैं। देखिए पांच का पहाड़ा में तीन तो आएगा नहीं क्योंकि तीन छोटा हो जाता है, इसलिए दो अंक लेंगे, बत्तीस हो जाएगा। अब देखिए पांच का पहाड़ा में बत्तीस नहीं आता है, उससे छोटा तीस आता है, पांच छह तीस। ठीक, दो बच गया, दो इधर शिफ्ट हो जाएगा पांच के साथ, तो क्या हो जाएगा पच्चीस, पांच पच्चे पच्चीस। ठीक, अब फिर से इसको पांच से लेंगे, पांच का पांच, एक बच गया, इधर शिफ्ट हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा, पांच तिया पंद्रह। अब चलिए इसको तेरह से करते हैं, तेरह एका तेरह, तो हमारे पास अभाज्य गुणनखंड आ गया। ठीक, अब इसका हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे दो हजार नौ सौ पच्चीस। ठीक, इसका हम लोग रूट बनाते हैं। चलिए यहाँ पर लिखेंगे तीन गुना तीन गुना पाँच गुना पाँच गुना तेरह, ठीक। अब देखिए यहाँ पर क्या है कि जोड़ा बनाएंगे, ठीक ना। वर्गमूल निकालने के लिए हम लोग जोड़ा बनाते हैं। देखिए यहाँ पर क्या है, तीन का जोड़ा बन रहा है, ठीक, और यहाँ पर क्या पांच का भी जोड़ा बन रहा है, लेकिन यहाँ पर तेरह का जोड़ा नहीं बन रहा है, ठीक। तो क्या करना है कि 2925 को तेरह से अगर हम लोग भाग दे देंगे तो क्या बचेगा, बस यहाँ पर तीन गुना तीन और पांच गुना पांच बचेगा, तेरह कैंसिल हो जाएगा, ठीक। तो ये पूर्ण वर्ग संख्या यहाँ पर बन जाएगा। तो चलिए लिखते हैं, यहाँ पर लिखेंगे वह छोटी संख्या बराबर तेरह, ठीक। तेरह से भाग देंगे हम लोग इसको तो पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगा। अब वर्ग संख्या क्या हो जाएगा, अतः पूर्ण वर्ग संख्या बराबर, देखिए अब यहां से हम लोग दो तीन में से एक तीन निकाल देंगे, फिर गुना इस पांच को निकाल देंगे, बराबर कितना हो जाएगा, पांच तिया पंद्रह। तो पूर्ण वर्ग संख्या पंद्रह हो गया और किससे भाग देंगे, तेरह से भाग देंगे। चलिए अब अगला नंबर बनाते हैं, दूसरा नंबर। दूसरा नंबर का सवाल क्या है, तीन सौ छियानबे। चलिए तीन सौ छियानबे का अभाज्य गुणनखंड करते हैं, तीन सौ छियानबे। चलिए दो से करते हैं, दो एक का दो, एक बच गया, इधर शिफ्ट हो जाएगा तो उन्नीस हो जाएगा, दो नवा अठारह, फिर एक बच गया, इधर शिफ्ट हो जाएगा सोलह हो जाएगा, दो अट्ठे सोलह। उसके बाद फिर से दो से करते हैं, दो का पहाड़ा में उन्नीस नहीं आता है, अठारह आता है, तो दो नवा अठारह, एक बच गया, एक इधर शिफ्ट हो जाएगा तो कितना हो जाएगा अठारह, तो दो नवा अठारह। फिर अब तीन से करते हैं, तीन तिया नौ, फिर नौ बच गया, तीन तिया नौ। उसके बाद फिर से हम लोग इसको करेंगे किससे, तीन से करेंगे, तीन का तीन, तीन का तीन, ग्यारह हो गया। अब हम लोग ग्यारह से करेंगे, ग्यारह का ग्यारह, ठीक। तो चलिए इसका अभाज्य गुणनखंड क्या मिला हमें, चलिए इसको लिखते हैं रूट तीन सौ छियानबे। अब देखिए यहाँ पर हम लोग जो अभाज्य गुणनखंड है उसको लिखेंगे दो गुना दो गुना तीन गुना तीन गुना नीचे क्या है ग्यारह, ठीक। अब देखिए यहाँ पर दो का तो जोड़ा बन रहा है, तीन का भी जोड़ा बन रहा है, लेकिन ग्यारह का जोड़ा नहीं बन रहा है, तो क्या हो जाएगा, वह छोटी संख्या बराबर ग्यारह, ठीक ना। ग्यारह से भाग देंगे तीन सौ छियानबे को तो क्या बचेगा, दो गुना दो गुना तीन गुना तीन, ठीक। तो चलिए यहाँ पर लिखते हैं वह पूर्ण वर्ग संख्या बराबर क्या हो जाएगा, देखिए ये दो के लिए एक दो यहाँ पर लिखेंगे, दो दो के लिए, और यहाँ पर दो तीन के लिए भी एक तीन लिखेंगे, क्योंकि हम लोग पूर्ण वर्ग संख्या निकाल रहे हैं। चलिए इसको गुना कर देते हैं, क्या हो जाएगा, तीन दूना छः, तो वह छोटी संख्या ग्यारह हो गई और पूर्ण वर्ग संख्या छः। इस तरह हमारा आंसर मिल गया। अब, अब आगे बढ़ते हैं तीसरे नंबर पर। तीसरे नंबर का सवाल क्या है, तीन हजार छह सौ पैंतालीस, तीन हजार छह सौ पैंतालीस। अब चलिए इसको हम लोग इसका अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं। तीन हजार छह सौ पैंतालीस किससे जाएगा, तीन से जाएगा, तीन का तीन, तीन दूना छः, फिर यहाँ पर तीन का तीन, एक इधर शिफ्ट हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, तीन पच्चे पंद्रह। उसके बाद फिर से तीन से जाएगा, तीन चौके बारह, ठीक ना, एक हो गया यहाँ पर। अब तीन का पढ़ा में एक नहीं आता है, इसलिए पाँच को भी साथ में ले लेंगे तो पंद्रह हो जाएगा, क्योंकि दो अंक ले रहे हैं इसलिए यहाँ पर जीरो लगेगा। अब तीन पच्चे पंद्रह, अब यहाँ पर फिर से तीन का पढ़ा में जाएगा, देखिए तीन का तीन, एक बच गया, इधर शिफ्ट हो जाएगा दस हो जाएगा, तीन तिया नौ, उसके बाद फिर एक बच गया, इधर शिफ्ट हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, तीन पच्चे पंद्रह। उसके बाद इसको अब हम लोग लेते हैं तीन से फिर से एक बार, तीन चौके बारह, ठीक, एक बच गया, इधर शिफ्ट हो गया तो पंद्रह हो जाएगा, तीन पच्चे पंद्रह, ये तीन से फिर से जाएगा, तीन का तीन, ठीक ना, एक बच गया, एक इधर शिफ्ट शिफ्ट हो जाएगा तो क्या हो जाएगा पंद्रह, तीन पच्चे पंद्रह। उसके बाद फिर से यहाँ पर तीन से जाएगा, तीन पच्चे पंद्रह, ठीक। अब इस तरह से ये बन गया हमारे पास अभाज्य गुणनखंड। इसको फिर से एक बार कर देते हैं हम लोग, पाँच से पाँच एका पाँच। अब चलिए इसको हम लोग लिखते हैं वर्ग के रूप में। ये हो गया रूट तीन हजार छः सौ पैंतालीस, ठीक, बराबर यहाँ पर जितना भी हम लोग निकाले हैं अभाज्य गुणनखंड सबको यहाँ लिखेंगे। क्या है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः पीस तीन है, एक दो तीन चार पाँच छः, फिर एक पाँच है, पाँच, ये हो गया। अब चलिए देखिए जोड़ा किसका किसका है, तीन का तो जोड़ा है, यहाँ पर भी तीन का जोड़ा है, यहाँ पर भी तीन का जोड़ा है, बट पाँच का कोई भी जोड़ा नहीं है, इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, वह छोटी संख्या बराबर पाँच, पाँच से भाग देंगे तो पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगा, और वह पूर्ण वर्ग संख्या क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर जो जोड़ा है उसके लिए एक तीन निकाल देंगे, फिर यहाँ पर जोड़ा है उसके लिए फिर एक तीन, फिर यहाँ पर फिर से जोड़ा है उसके लिए एक तीन निकाल देंगे, तो गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, यहाँ पर सत्ताईस आंसर हो गया और छोटी संख्या हो गया पाँच। चलिए अब अगले नंबर पर बढ़ते हैं, चौथा नंबर। चौथा नंबर क्या है, दो हजार आठ सौ। दो हजार आठ सौ का चलिए अभाज्य गुणनखंड करते हैं। दो हजार आठ सौ इसका अभाज्य गुणनखंड करेंगे। सबसे पहले दो से करेंगे, दो एका दो, फिर आठ है, दो चौके आठ, फिर डबल जीरो को उतार देंगे क्योंकि लास्ट में है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ पर फिर से दो से करेंगे, दो सत्ते चौदह, फिर दो जीरो आ जाएगा यहाँ पर। फिर से यहाँ पर हम लोग किससे करेंगे, दो से करेंगे, दो तिया छः, एक बच गया, एक इधर शिफ्ट हो जाएगा तो दस हो जाएगा, दो पच्चे दस, फिर यहाँ पर एक जीरो बच गया। फिर से हम लोग इसको दो से करेंगे, चलिए देखिए दो एका दो, एक बच गया यहाँ पर, एक इधर शिफ्ट हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, दो सत्ते चौदह, ठीक ना। फिर एक बच गया, एक फिर इधर शिफ्ट हो जाएगा तो क्या हो जाएगा दस, अब दो पच्चे दस। अब इसको करेंगे हम लोग पाँच से, पाँच तिया पंद्रह, कितना बच गया, दो बच गया। अब दो इधर शिफ्ट हो जाएगा तो कितना हो जाएगा पच्चीस, पाँच पच्चे पच्चीस। अब देखिए ये किससे जाएगा, फिर से पाँच से जाएगा, पाँच सत्ते पैंतीस, फिर यहाँ पर सात एका सात। तो चलिए यहाँ पर हम लोग लिखते हैं रूट देकर क्या है दो हजार आठ सौ बराबर, फिर यहाँ पर रूट लगाएंगे, जितना भी अभाज्य गुणनखंड किए हैं सबको लिखेंगे, दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना पाँच गुना पाँच गुना सात, ठीक, ये हो गया। अब इसके बाद क्या करेंगे, देखेंगे किसका इसका जोड़ा है। यहाँ पर दो का जोड़ा है, दो का जोड़ा है, पाँच का जोड़ा है, सात का कोई भी जोड़ा नहीं है। तो यहाँ पर वह छोटी संख्या क्या हो जाएगा, वह छोटी संख्या बराबर सात हो जाएगा और पूर्ण वर्ग संख्या वह पूर्ण वर्ग संख्या बराबर क्या हो जाएगा, देखिए दो के लिए यहाँ पर दो लिखेंगे, फिर इस जोड़े के लिए यहाँ पर फिर से दो लिखेंगे, यहाँ पर पाँच का जोड़े के लिए पाँच लिखेंगे। अब चलिए यहाँ पर हम लोग सबको गुना कर देते हैं, दो दूना चार, चार पच्चे बीस, यहाँ पर हो जाएगा बीस। पूर्ण वर्ग संख्या क्या हो गया बीस। अब बढ़ते हैं अगले नंबर पर। अगला नंबर क्या है, पांच नंबर। पांच नंबर का सवाल है नौ हजार चार सौ आठ। तो चलिए इसका भी हम लोग क्या करते हैं, अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं। चार हजार नौ सौ आठ, ये दो का पढ़ा से जाएगा, ठीक ना, तो दो से लेते हैं, दो चौके आठ हो गया, एक बच गया, इधर शिफ्ट हो जाएगा तो चौदह हो जाएगा, दो सत्ते चौदह, फिर यहाँ पर जीरो है उसको उतार देंगे, फिर आठ है तो दो चौके आठ हो जाएगा। उसके बाद फिर से इसको दो का पढ़ा में लेंगे, दो दुना चार, ठीक, यहाँ पर क्या है, सात है, दो तिया छः, एक बच गया, एक इधर शिफ्ट हो जाएगा, दस हो जाएगा, दो पच्चे दस, ठीक। अब यहाँ पर दो मतलब चार है तो दो का पहाड़ा दो बार में चार होता है, इसलिए दो लिख दिए। अब इसको फिर से हम लोग दो से लेंगे, दो एका दो, फिर यहाँ पर तीन है, फिर से दो एका दो, उसके बाद एक बच गया, एक इधर शिफ्ट हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, तो दो सत्ते चौदह, ठीक, फिर एक बच गया, एक इधर शिफ्ट हो जाएगा तो बारह, दो छक बारह, ठीक ना। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, अब फिर से दो से देंगे भाग, दो, देखिए एक हो गया तो छोटा, इसलिए यहाँ पर दो संख्या लेंगे ग्यारह, दो का पढ़ा में ग्यारह नहीं आता है लेकिन दस आता है, दो पच्चे दस, एक बच गया है, एक इधर शिफ्ट हो जाएगा तो क्या हो जाएगा सत्रह, दो अट्ठे सोलह, ठीक ना। फिर एक बच गया है, एक इधर फिर से शिफ्ट हो जाएगा तो कितना हो जाएगा सोलह, दो अट्ठे सोलह। अब चलिए इसको फिर से दो से भाग देते हैं, दो दुना चार, ठीक, एक बच गया, एक इधर शिफ्ट हो जाएगा तो अठारह हो जाएगा, दो नवा अठारह, फिर यहाँ पर चार है, दो चौके आठ। अब अगला फिर से हम लोग दो से इसको भाग देंगे, दो एका दो, यहाँ पर नौ है, दो चौके आठ, आठ कैंसिल हो गया, एक बच गया, एक इधर शिफ्ट हो जाएगा, चौदह हो जाएगा, दो सत्ते चौदह। अब इसको हम लोग किससे भाग देंगे, चलिए सात से देते हैं, देखिए सात दुना चौदह, ठीक, सात एका सात, उसके बाद फिर से ये जाएगा किससे, सात से ही जाएगा, सात तिया इक्कीस, उसके बाद तीन एका तीन, ठीक। अब चलिए इसको हम लोग लिखते हैं रूट में, क्या हो जाएगा नौ हजार चार सौ आठ बराबर रूट, देखिए दो कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, फिर क्या है सात है, सात गुना सात, फिर गुना एक बार क्या है तीन है। अब चलिए इसका भी जोड़ा बनाते हैं, देखिए क्या है जोड़ा, दो का जोड़ा बन गया, यहाँ पर फिर से जो दो का जोड़ा बन गया, दो का जोड़ा बन गया, सात का जोड़ा बन गया, और तीन का जोड़ा नहीं बना, ठीक ना। तो अभी तक तो आप समझ ही गए होंगे कि वह छोटी संख्या, वह छोटी संख्या क्या है, छोटी संख्या बराबर तीन, मतलब 9408 को तीन से भाग देंगे तो संख्या पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगा, ठीक। और वह पूर्ण वर्ग संख्या, वह पूर्ण वर्ग संख्या बराबर क्या हो जाएगा, दो, फिर इसके लिए दो, यहाँ पर के लिए फिर से दो, फिर यहाँ पर सात का जोड़ा है, इसके लिए फिर सात को हम लोग क्या करेंगे, गुना कर देंगे, तो कितना हो जाएगा, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ सत्ते छप्पन, ये हो गया आंसर। तो चलिए अब बढ़ते हैं पांचवें नंबर पर। पांचवा नंबर का सवाल क्या कहता है, देखिए, वह सबसे छोटी से छोटी वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए जो दिए गए प्रत्येक संख्या से विभाजित हो जाए। देखिए, वह छोटी से छोटी वर्ग संख्या ज्ञात करना है जो आठ से भी भाग पूरा पूरा भाग हो जाए, बारह से भी पूरा पूरा भाग हो जाए, पंद्रह से भी पूरा पूरा भाग हो जाए और बीस से भी पूरा पूरा भाग हो जाए। तो चलिए इसको बनाते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग इसका एलसीएम निकालेंगे, ठीक ना। एलसीएम निकालेंगे तो चलिए एलसीएम निकालते हैं। यहाँ पर आठ हो गया, बारह हो गया, पंद्रह हो गया और यहाँ पर बीस हो गया। इसका एलसीएम निकालते हैं। चलिए पहले दो से भाग देते हैं, दो चौके आठ, फिर बारह कितना बार में आता है, छह बार में आता है, दो छक बारह, फिर दो का पहाड़ा में पंद्रह नहीं आता है इसलिए पंद्रह को उतार देंगे, दो का पहाड़ा में बीस आता है, दो दहाइये बीस। अब फिर से इसको करेंगे दो से, दो का पहाड़ा में दो बार में चार आता है, दो का पहाड़ा में तीन बार में छह आता है, दो का पहाड़ा में पंद्रह आता ही नहीं है इसलिए पंद्रह को उतार देंगे। फिर दो का पहाड़ा में पांच बार में दस हो जाता है, ठीक। अब इसको फिर से दो से देते हैं, दो का पहाड़ा में एक बार में दो होता है और दो का पहाड़ा में तीन नहीं आता है, पंद्रह भी नहीं आता है और पांच भी नहीं आता है, इसलिए उतार देंगे तीनों को। उसके बाद अगला स्टेप करेंगे तीन से। चलिए एक नहीं आता तीन का पहाड़ा में, तीन का पहाड़ा में तीन आता है, कितना बार में आता है, एक बार में, तीन एक का तीन, तीन पच्चे पंद्रह, फिर तीन का पहाड़ा में पांच तो आता नहीं है इसलिए पांच को उतार देंगे। अब चलिए यहाँ पर फिर से किसे लेंगे, पांच से लेंगे, एक उतर गया, फिर एक नीचे उतार देंगे, पांच का एक का पांच, फिर पांच एक का पांच। हमारे पास एल सी एम कितना आ गया, चलिए यहाँ पर लिखते हैं हम लोग एल सी एम बराबर कितना हो जाएगा, दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना पाँच, दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना पाँच, ठीक। अब इसका चलिए हम लोग इसको देखिए, यहाँ पर क्या है, एलसीएम तो आ गया, कितना आ गया एलसीएम, यहाँ पर लिखता हूं मैं, एलसीएम कितना हो गया, दो दूना चार दूना आठ, आठ तिया चौबीस, चौबीस पच्चे एक सौ बीस, एलसीएम कितना हो गया यहाँ पर एक सौ बीस, ठीक। अब देखिए यहाँ पर क्या है, प्रश्न को देखिए फिर से, वह सबसे छोटी से छोटी पूर्ण वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए जो दिए गए प्रत्येक संख्या से भाग हो जाए। यहाँ पर क्या करना है, वर्ग संख्या ज्ञात करना है, ठीक ना। अब वर्ग संख्या किसका होता है, जिसका जोड़ा जोड़ा होता है उसी को वर्ग संख्या बोलते हैं। यहाँ पर दो का एक जोड़ा मिल गया, फिर देखिए इस वाले दो का कोई भी जोड़ा नहीं है, फिर यहाँ पर तीन का भी कोई जोड़ा नहीं है, पांच का भी कोई जोड़ा नहीं है, ठीक। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जो इसको काट देते हैं, एलसीएम कितना था, एक सौ बीस, एक सौ बीस हो गया एलसीएम। अब देखिए एक सौ बीस में जिसका जिसका यहाँ पर जोड़ा नहीं है, ठीक ना, इस लाइन में, इस एलसीएम में जिसका जिसका जोड़ा नहीं है उसको यहाँ पर गुना कर देना है कि इसका इसका जोड़ा नहीं है, इस वाले का तो जोड़ा है, इस दोनों दो का, इस दो का नहीं है इसलिए उसको गुना कर देंगे। फिर यहाँ पर तीन का भी कोई जोड़ा नहीं है, तीन को भी गुना कर देंगे। फिर पांच का भी कोई जोड़ा नहीं है, पांच को भी गुना कर देंगे, ठीक। अब चलिए हम लोग गुना करते हैं। देखिए एक सौ बीस को दो से गुना करना है, फिर तीन से, फिर पांच से, ठीक। तो चलिए एक सौ बीस को यहाँ पर पहले हम लोग लिख देते हैं, फिर गुना पांच तिया पंद्रह, पंद्रह दुना तीस, यहाँ पर तीस हो गया। अब फिर से इसको गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, बारह तिया छत्तीस, फिर डबल जीरो, दो जीरो है तो एक और दो, ये हो गया आंसर। माफ कीजिएगा, यहाँ पर देखिए बारह तिया छत्तीस, ठीक ना, और डबल जीरो एक दो, दोनों जीरो को यहाँ पर लगा देंगे तो हो जाएगा छत्तीस सौ, ठीक। अब हम लोग बढ़ते हैं दूसरे नंबर पर। दूसरा नंबर का सवाल क्या कहता है कि चार है, नौ है और दस है, ठीक ना। तो चलिए सबसे पहले इसका हम लोग एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम निकालते हैं चार, नौ और दस का। दो से लेते हैं पहाड़ा पहले, दो दुना चार, फिर दो का पहाड़ा में नौ नहीं आता है इसलिए छोड़ देंगे। दो का पहाड़ा में पांच बार में दस आता है इसलिए पांच लिखेंगे यहाँ पर। अब चलिए दो को लेते हैं यहाँ पर, दो एका दो, दो का पहाड़ा में नौ नहीं आता है और पांच भी नहीं आता है। अब इसका हम लोग तीन से लेंगे, एक नहीं आता है उतार देंगे। अब तीन का पहाड़ा में तीन बार में नौ होता है, तीन तिया नौ हो गया। फिर पांच नहीं आता है तीन का पहाड़ा में, पांच को भी उतार देंगे। फिर और एक बार तीन से करेंगे, यहाँ पर देखिए एक उतार देंगे, तीन एका तीन और पांच भी तीन का पहाड़ा में नहीं आता है। उसके बाद यहाँ पर पांच से करेंगे, एक ये उतर जाएगा, ये वाला एक उतर जाएगा, फिर पांच एका पांच, ठीक। अब चलिए एल सी एम कितना आया हमारे पास, दो गुना दो गुना तीन गुना तीन गुना पांच, दो गुना दो गुना तीन गुना तीन गुना पांच, ठीक। अब चलिए अगला हम लोग बनाते हैं, यहाँ पर जोड़ा बनाते हैं। सबसे पहले दो का तो जोड़ा है, चलिए, और तीन का भी जोड़ा है, ठीक ना, बस पांच का नहीं है। तो इसको गुना करेंगे, एलसीएम निकालने के बाद हम लोग पांच से गुना कर देंगे। चलिए गुना करते हैं, क्या है, दो दूना चार, ठीक ना, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, और छत्तीस को पांच से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी।
चलिए अब 180 जो आया है यहाँ पर 180 को गुना करना है, जिसका जिसका जोड़ा नहीं है। देखिए दो का तो जोड़ा है, तीन का भी जोड़ा है, बस पांच का जोड़ा नहीं है, तो पांच को एलसीएम 180 है उसे गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पर अठारह पच्चे नब्बे, यहाँ पर क्या हो जाएगा नब्बे, ठीक। और एक जीरो जो है वो जीरो को उतार देंगे तो टोटल हो जाएगा 900। यही हो गया आंसर। अब अगला नंबर है छह नंबर। छह नंबर देखिए क्या कहता है, एक विद्यालय में कक्षा आठ के सभी विद्यार्थियों ने प्रधानमंत्री राष्ट्रीय कोष में रुपये एक हजार सात सौ चौसठ दान में दिए। प्रत्येक विद्यार्थी ने उतनी ही रुपये दान में दिए जितने कक्षा में विद्यार्थी थे। कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए बस इसमें क्या है, कहानी लंबा चौड़ा दिया हुआ है, ठीक ना। अगर इस क्वेश्चन का समरी बोलूं तो बस इतना है कि आठ आठ क्लास में कुछ रुपये दान होते हैं, ठीक ना, और उतने ही रुपये दान होते हैं जितने की उस क्लास में विद्यार्थियों की संख्या है, ठीक। अब चलिए बनाते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, लिखेंगे कि यहाँ पर माना विद्यार्थियों की संख्या, विद्यार्थियों की संख्या बराबर x, ठीक। अब देखिए मान लेते हैं विद्यार्थी की संख्या x है, ठीक ना। विद्यार्थी x है तो कितना जमा करेगा एक विद्यार्थी, एक्स रुप-, एक्स रुपया जमा करेगा, ठीक ना। तो चलिए हम लोग लिखते हैं, अतः यहां पर लिखते हैं तब, तब एकत्र किए गए, एकत्र किए गए रुपये बराबर क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक ना। अब यहां पर देखिए अतः एक्स स्क्वायर, ठीक ना, एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, एकत्र किए गए रुपये कितना एकत्र किया हुआ है टोटल क्लास में, वो क्वेश्चन में दिया हुआ एक हजार सात सौ चौसठ, तो उसको लिख देंगे अतः एक्स स्क्वायर बराबर एक हजार सात सौ चौसठ, ठीक। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए एक्स को लिख देंगे। अब स्क्वायर जब इक्वल टू के ऑपोजिट साइड में जाता है तो क्या बन जाता है, वो रूट बन जाता है, ठीक, रूट बन जाता है एक हजार सात सौ चौसठ। ये जो यहाँ पर स्क्वायर था वो कन्वर्ट हो गया है रूट में, इक्वल टू के ऑपोजिट डायरेक्शन में जाकर। अब चलिए अब हम लोग इसका वर्गमूल निकालते हैं, ठीक ना। वर्गमूल निकालने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ता है हम लोग को, इसका गुणनखंड करना पड़ता है, ठीक ना। तो चलिए गुणनखंड करते हैं।
एक हजार सात सौ चौसठ का। यहाँ पर गुणनखंड करेंगे दो से पहले, दो का पहाड़ा में सत्रह नहीं आता है, सोलह आता है, दो अट्ठे सोलह, एक उधर चला गया, सोलह हो गया, दो अट्ठे सोलह, फिर एक इधर यहाँ पर कितना है, चार है, तो दो दुना चार, फिर दो का पहाड़ा में आएगा आठ, कितना बार में, चार बार में, दो चौके आठ, दो चौके आठ, फिर यहाँ पर दो है तो दो एका दो। अब ये किसका पहाड़ा में आता है, चलिए हम लोग इसको करते हैं किससे, तीन से, तीन एका तीन, एक बच गया, एक इधर शिफ्ट हो जाएगा तो चौदह हो जाएगा, तीन चौके बारह, ठीक ना, बारह, एक फिर से बच गया, नहीं दो बच गया, ठीक ना, तीन चौके बारह, तेरह चौदह, दो बच गया, दो इधर शिफ्ट हो जाएगा तो क्या हो जाएगा इक्कीस, तीन सत्ते इक्कीस। अब चलिए इसको तीन से फिर से करते हैं, देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, तीन चौके बारह, फिर से यहाँ दो बच गया, ठीक ना, दो बच गया तो इधर शिफ्ट हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा, तीन नवा सत्ताईस, ठीक। उसके बाद अब फिर से इसको क्या करेंगे हम लोग, सात से करेंगे, साते सत्ते उनचास, और यहाँ पर सात एका सात, क्या बच गया हमारे पास, दो गुना दो गुना तीन गुना तीन गुना सात गुना सात। तो चलिए इसको यहाँ पर हम लोग लिखते हैं, एक्स बराबर अंडर रूट जितना भी आया है उसको लिखेंगे, क्या आया है, दो गुना दो गुना तीन गुना तीन गुना सात गुना सात, ये हमारा अभाज्य गुणनखंड करने के बाद मिला था, उसको यहाँ पर लिख दिए हैं। अब चलिए रूट हटाने के लिए क्या करते हैं, जोड़ा बनाते हैं, जोड़ा बना, बना दिए यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर। अब जोड़ा को बाहर निकाल देंगे और रूट को हटा देंगे, दो गुना तीन गुना सात, ठीक। इतना करने के बाद अब हम लोग क्या करेंगे, सबको गुना कर देंगे। चलिए गुना कर देते हैं, दो तिया छः, छः सत्ते बयालीस, एक्स बराबर कितना हो गया बयालीस। अतः विद्यार्थियों की कुल संख्या क्या हो जाएगा, विद्यार्थियों की कुल संख्या बराबर एक्स, और एक्स का मान कितना है बयालीस, यहाँ पर अभी निकाले वही हो गया बयालीस, यहाँ पर बयालीस आंसर। अब बढ़ते हैं अगले नंबर पर। चलिए अगला नंबर देखते हैं, सात नंबर। सात नंबर का सवाल क्या कहता है, शमसूल ने एक विद्यालय में विद्यार्थियों के बीच टॉफियां बांटी। टॉफी बांटने के लिए विद्यार्थियों को पंक्तियों में खड़ा किया गया। प्रत्येक पंक्ति में उतने ही विद्यार्थी हैं जितनी पंक्तियों की संख्या है। यदि शमसुल ने कुल बारह हजार पाँच सौ चौवालीस टॉफी बांटी तो पंक्तियों की संख्या और विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर एक शमसुल नाम का स्टूडेंट है जो कि अपने क्लास में टॉफी बांटता है, सॉरी स्कूल में टॉफी बांटता है और कुल टॉफी कितना बांटता है, बारह हजार पाँच सौ चौवालीस। और यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि पंक्ति की संख्या और विद्यार्थी की संख्या, ठीक ना, यहाँ पर देखिए विद्यार्थी की संख्या और पंक्तियों की संख्या दोनों बराबर है और निकालना क्या है, पंक्तियों की संख्या और विद्यार्थियों की संख्या, ठीक, तो दोनों इक्वल होगा, एक ही आंसर आएगा, ठीक ना। तो चलिए इसको बनाते हैं। सबसे पहले क्या लिखेंगे हम लोग यहाँ पर, देखिए दोनों इक्वल है, विद्यार्थी की संख्या और पंक्ति की संख्या, इसलिए इसको पहले लिख लेते हैं पंक्तियों, पंक्तियों की संख्या बराबर विद्यार्थियों की संख्या, विद्यार्थियों की संख्या, ठीक। अब चलिए अगला लिखते हैं, माना, माना विद्यार्थियों की संख्या, विद्यार्थियों की संख्या बराबर x, ठीक। अब क्या लिखेंगे, देखिए जितने विद्यार्थी हैं, ठीक ना, उसी का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर, और वो क्या हो जाएगा, कुल टॉफी की संख्या। तो चलिए लिखते हैं, बांटी गई, बांटी गई कुल टॉफी की संख्या बराबर एक्स स्क्वायर, क्योंकि जितनी पंक्तियाँ हैं और जितनी पंक्तियाँ हैं उतनी ही विद्यार्थी है और उतनी ही टॉफी बांटी गई है, ठीक। यहाँ पर हम लोग लिखते हैं, देखिए कुल टॉफी कितना बांटा गया है यहाँ पर, बारह हजार पाँच सौ चौवालीस, तो उसको लिखेंगे यहाँ पर हम लोग, अतः कुल टॉफी एक्स स्क्वायर है, इसको एक्स स्क्वायर लिख देते हैं, बराबर बारह हजार पाँच सौ चौवालीस। अब देखिए पिछला नंबर जैसा जहाँ पर एक्स स्क्वायर है, स्क्वायर को उधर ले जाएँगे बराबर का, तो वो क्या हो जाएगा, रूट बन जाएगा, रूट बारह हजार पाँच सौ चौवालीस, ठीक। अब बारह हजार पाँच सौ चौवालीस का हम लोग क्या करेंगे, अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। चलिए इधर निकालते हैं अभाज्य गुणनखंड, बारह हजार पाँच सौ चौवालीस, अब चलिए इसको दो से करते हैं, दो छक बारह, दो दुना चार, फिर यहाँ पर चौदह हो गया, दो सत्ते चौदह, इधर दो दुना चार, फिर से दो से करेंगे, यहाँ पर दो तिया छः, दो एका दो, दो तिया छः, एक इधर शिफ्ट हो गया तो कितना हो गया बारह, दो छक बारह, फिर से दो से करेंगे, दो एका दो, यहाँ पर एक इधर शिफ्ट हो जाएगा तो ग्यारह हो जाएगा, दो पच्चे दस, फिर एक बच गया, इधर शिफ्ट हो जाएगा तो कितना हो जाएगा यहाँ पर तेरह, दो छक बारह, फिर एक बच गया, फिर इधर शिफ्ट हो जाएगा तो कितना हो जाएगा सोलह, दो अट्ठे सोलह। फिर से हम लोग इसको दो से करते हैं, देखिए यहाँ पर पंद्रह है तो चौदह तो जाता है दो का पहाड़ा में, दो सत्ते चौदह, एक बच गया, एक इधर शिफ्ट हो जाएगा तो क्या हो जाएगा सोलह, दो अट्ठे सोलह, फिर यहाँ पर आठ है, दो चौके आठ। अब अगला नंबर करेंगे हम लोग क्या, दो से ही करेंगे, दो तिया छः, फिर यहाँ पर एक इधर चला जाएगा तो अट्ठारह हो जाएगा, दो नवा अट्ठारह, फिर चार है, दो दुना चार, फिर से दो से करेंगे, देखिए दो एका दो, एक बच गया, एक इधर से हो जाएगा तो क्या हो जाएगा उन्नीस, दो नवा अट्ठारह, ठीक ना, उन्नीस में अठारह कैंसिल, एक बचेगा बारह हो जाएगा, दो छक बारह। उसके बाद यहाँ पर फिर से दो से करेंगे, दो नवा अट्ठारह, एक बच गया है, एक बच गया है यहाँ पर, उसके बाद इधर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा सोलह, दो अट्ठे सोलह। उसके बाद फिर से दो से करेंगे हम लोग इसको, दो चौके आठ, एक बच गया, एक इधर चला जाएगा तो शिफ्ट हो जाएगा, कितना हो जाएगा अठारह, दो नवा अठारह। अब चलिए इसको करते हैं किससे, सात से, सत्ते सत्ते उनचास, ठीक। अब फिर से यहाँ पर आ जाएगा सात का सात, तो इतना लंबा हमारा अभाज्य गुणनखंड आया है, उसको यहाँ पर लिखेंगे x बराबर देकर अंडर रूट इतना इतना है, ठीक ना, कितना पीस दो है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, चलिए लिखते हैं एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ, फिर यहाँ पर क्या है देखिए सात है, फिर यहाँ पर भी सात है, उसको भी यहाँ पर लिखना है गुना सात गुना सात, ठीक। अब चलिए जोड़ा बनाते हैं, इसका हम लोग वर्गमूल निकालना है। दो का जोड़ा एक बार बन गया, दो बार बन गया, दो का जोड़ा फिर से बन गया, दो का जोड़ा, फिर यहाँ पर दो का जोड़ा बन गया, अब देखिए सात का भी जोड़ा बन गया। अब जो जोड़ा बन गया है सभी जोड़ा को हम लोग बाहर निकालना है। यहाँ पर के लिए एक, फिर इस जोड़ा के लिए फिर से दो, यहाँ पर फिर से यहाँ पर दो, फिर यहाँ पर फिर से और एक बार दो, फिर यहाँ पर सात भी जोड़ा में है इसलिए सात। अब चलिए इसको गुना कर देते हैं, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, ठीक ना। अब सोलह हो जाएगा, सोलह सत्ते एक सौ बारह, ठीक, ये हो गया हमारा आंसर। अब मतलब ये है जो है कुल विद्यार्थियों की संख्या है, ठीक ना, कुल विद्यार्थियों की संख्या है और कुल पंक्तियों की भी संख्या है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं अतः कुल विद्यार्थियों कुल विद्यार्थियों की संख्या बराबर 112 और कुल पंक्तियों पंक्तियों की संख्या बराबर 112। ये दोनों हो गया आंसर। अब चलिए अगला नंबर पर आते हैं, आठ नंबर। आठ नंबर का सवाल क्या है? एक आयत का क्षेत्रफल एक हजार सात सौ चौसठ सेंटीमीटर स्क्वायर है। यदि आयत की लंबाई इसकी चौड़ाई की चार गुनी है तो आयत की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात कीजिए। देखिए इसमें क्या दिया हुआ है, आयत का क्षेत्रफल दिया हुआ दिया हुआ है और बोला गया है कि आयत की लंबाई चौड़ाई के चार गुनी है। तो चलिए सबसे पहले लिखते हैं यहाँ पर आयत का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, एक हजार सात सौ चौसठ सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक, अब यहाँ पर लिखते हैं हम लोग माना चौड़ाई, चौड़ाई बराबर बी, ठीक ना, बी मतलब ब्रेथ, ब्रेथ मीन्स चौड़ाई होता है। ठीक, माना चौड़ाई बराबर बी। अब देखिए चौड़ाई बराबर बी है तो लंबाई, लंबाई बराबर क्या हो जाएगा, लंबाई बराबर क्या बोला है, लंबाई इसकी चौड़ाई की चार गुनी है, चौड़ाई की चार गुनी है, चौड़ाई मतलब बी, बी की चार गुनी है बराबर फोर बी हो जाएगा। ठीक, यहाँ पर फोर बी हो गया है, चार बी। अब चलिए हम लोग लिखते हैं अगला, आयत का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई। ठीक, अब चलिए मान बैठाते हैं हम लोग। सबसे पहले देखिए आयत का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, एक हजार सात सौ चौसठ, एक हजार सात सौ चौसठ। अब यहाँ पर लंबाई, लंबाई कितना है देखिए यहाँ पर फोर बी, फोर बी गुना, और यहाँ पर चौड़ाई, चौड़ाई कितना दिया हुआ है बी, बस तो यहाँ पर बी लिख देंगे। ठीक, अब चलिए इसको सोल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक हजार सात सौ चौसठ इधर रहेगा, उसके बाद यहाँ पर फोर हो जाएगा। फिर देखिए बी कितना पीस है, दो पीस, तो बी का क्या हो जाएगा यहाँ पर स्क्वायर हो जाएगा, बी का स्क्वायर। अब चलिए इसको हम लोग क्या करते हैं, जो बाएं साइड में है उसको दाएं कर देते हैं और दाएं साइड में है उसको बाएं कर देते हैं। फोर बी का स्क्वायर बराबर एक हजार सात सौ चौसठ। यहाँ पर हम लोग कुछ भी अलग नहीं किए हैं, जो यहाँ पर है उसी को नीचे लिखे हैं, यहाँ पर साइन नहीं बदलेंगे, ठीक ना, क्योंकि पक्षांतरित नहीं किए हैं, बस हम लोग लेफ्ट को राइट और राइट को लेफ्ट किए हैं। चलिए अब अगला क्या है, यहाँ पर बी स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो चार है उसको बराबर का दूसरे साइड लेंगे अभी, ठीक ना। तो यहाँ पर क्या है, चार और बी के बीच में गुना है, तो बराबर का उधर जाके क्या हो जाएगा, भाग हो जाएगा, एक हजार सात सौ चौसठ। अब इधर भाग हो जाएगा, भाग चार, ठीक ना। अब इसको चलिए काट देते हैं, चार से कटेगा, चार का चार, उसके बाद सत्रह है, सत्रह चार का पढ़ा में नहीं आता है, सोलह आता है, चार चौके सोलह, ठीक ना, एक बच गया, इधर शिफ्ट हो जाएगा तो यहाँ पर सोलह हो जाएगा, चार चौके सोलह, फिर यहाँ पर चार का चार, तो बी स्क्वायर बराबर क्या हो गया, चार सौ इकतालीस। अब चलिए यहाँ पर बी बराबर, अब जो स्क्वायर है उसको इक्वल टू के अपोजिट साइड में ले जाते हैं दूसरे साइड, तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर उधर जाकर क्या हो जाता है, रूट बन जाता है चार सौ इकतालीस, ठीक। अब चलिए हम लोग क्या करेंगे, चार सौ इकतालीस का यहाँ पर अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। देखिए क्या करेंगे, पहले हम लोग इसको तीन से करते हैं, तीन का तीन, एक बच गया, इधर चौदह हो गया, तीन चौके बारह, हाथ में मतलब हाथ में नहीं, यहाँ पर दो बच गया है, दो उधर शिफ्ट हो जाएगा तो क्या हो जाएगा इक्कीस, तीन सत्ते इक्कीस, ठीक। अब फिर से हम लोग इसको तीन से करते हैं, तीन चौके बारह, यहाँ पर दो बच गया, उधर शिफ्ट हो जाएगा तो कितना हो जाएगा सत्ताईस, तो तीन नवा सत्ताईस। अब इसको फिर से हम लोग सात से करते हैं, सात सात सत्ते सत्ते उनचास, और फिर यहाँ पर सात एका सात, ठीक। इस तरह अभाज्य गुणनखंड हमारा कंप्लीट हो गया। अब चलिए यहाँ पर लिखते हैं बी बराबर तीन गुना तीन गुना सात गुना सात, और यहाँ पर हम लोग निकाल देंगे, सॉरी यहाँ पर अभाज्य गुणनखंड तो कर लिए हैं, अब वर्गमूल निकालेंगे, जोड़ा बनाएंगे, तीन और सात का जोड़ा बन गया है, निकाल देंगे तीन गुना सात बराबर बी बराबर कितना हो जाएगा, सात तिया इक्कीस, ठीक। अब चलिए यहाँ पर प्रश्न देखिए क्या बोला है, आयत की लंब, लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करें, ठीक ना। तो बी, बी कितना है, बी हम लोग का क्या था, चौड़ाई था बी, तो चलिए लिखते हैं चौड़ाई, यहाँ पर लिखते हैं चौड़ाई बराबर क्या था ऊपर में, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर चौड़ाई बराबर बी, तो चौड़ाई बराबर बी और बी बराबर यहाँ पर कितना निकाले हैं इक्कीस, तो ये हो जाएगा इक्कीस सेंटीमीटर। अब लंबाई, लंबाई, लंबाई बराबर क्या है, फोर बी, तो यहाँ पर लिखते हैं फोर बी। अब इसका मान हम लोग बैठाते हैं, ठीक, मान बैठाएंगे कितना हो जाएगा, चार चार हो जाएगा, और बी, बी के स्थान पर कितना लिखेंगे, इक्कीस, चार गुना इक्कीस। अब इसको गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, इक्कीस चौके चौरासी सेंटीमीटर। अब देखिए चौड़ाई बराबर हो गया इक्कीस और लंबाई बराबर हो गया चौरासी। इस तरह फोर टू पॉइंट फोर कंप्लीट होता है। अगर आपको कहीं भी दिक्कत हुई, कहीं पर नहीं समझ में आया है तो प्लीज मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको फिर से अच्छी तरीके से बताने की कोशिश करूंगा। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक कर दीजिए। Thank you for watching my videos.